class class 10th की जो विज्ञान है ना बेटा, चैप्टर नंबर 5 तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें मेन चीज़ अगर बताऊँ तो सबसे पहले बेटा मैं हमेशा बोलता हूँ एनसीईआरटी के जो बॉक्स के क्वेश्चन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जो अभ्यास में दे रखे हैं उनको तो करना ही करना है। उसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं लेके आया हूँ, और जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ वो पहले ही ऑलरेडी करा चुका हूँ, जिसकी लिंक्स मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन पे, ठीक है। सो इस चैप्टर में जो डॉबेराइनर के त्रिक है, ठीक है, अष्टक नियम है, और मेंडलीफ की आवर्त सारणी क्या है, आधुनिक आवर्त सारणी क्या है, उनके दोष क्या हैं, उनमें अंतर क्या है, यही सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। तो सबसे पहले एक छोटा सा क्विक रिवीजन करेंगे और उसके बाद हम आ जाएंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर। कह रहे मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है, तो मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है ना, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमानों के आवर्ती फलन होते हैं, ठीक है। और आधुनिक आवर्त नियम इसका उल्टा है, उसके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं, वहाँ पर आधुनिक में बस ये डिफरेंस है, परमाणु द्रव्यमान के स्थान पर बस परमाणु क्रमांक आ जाएगा, दैट्स इट। मेंडलीफ की आवर्त सारणी क्या है, देखो मेंडलीफ की आवर्त सारणी में 8 ऊर्ध्व, ऊर्ध्व का मतलब सीधा ऐसे, ठीक है, जिन्हें वर्ग समूह कहते हैं, तथा 6 क्षैतिज पंक्तियाँ, क्षैतिज ऐसे होती है पंक्तियाँ जिन्हें हम आवर्त कहते हैं। प्रत्येक आवर्त में तत्व परमाणु द्रव्यमान के वृद्धि क्रम में रखे गए हैं, जबकि एक ही समूह के सभी तत्वों के गुणधर्म समान होते हैं। एक ही समूह जो समूह होता है ना बेटा, उसके सभी गुणधर्म क्या होते हैं, गुण मतलब उनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं उनके ना एक, एक समान टाइप के होते हैं, ठीक है। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी के गुण व दोष हम बात करेंगे। तो गुण क्या है, परमाणु द्रव्य में संशोधन, नए तत्वों की खोज, ठीक है। दोष क्या है, हाइड्रोजन के स्थान का नियत ना होना, समस्थानिकों का स्थान निश्चित नहीं होना, भारी तत्वों को कुछ हल्के तत्वों से पहले रखना, ये इसके दोष हैं जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी में आपको देखने को मिलते हैं। अब बात करेंगे आधुनिक आवर्त सारणी क्या होती है। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। यहाँ बाहर द्रव्यमान था और यहाँ बस क्रमांक आ जाता है, दैट्स इट, ये अंतर है आपका, ठीक। आधुनिक आवर्त सारणी का आकार तत्वों का परमाणु क्रमांक है। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को 18 ऊर्ध्व स्तंभ, ऐसे ऐसे सीधे सीधे ना 18 ऊर्ध्व स्तंभ है जिन्हें समूह कहते हैं, तथा 7 क्षैतिज पंक्तियां हैं, ऐसे ऐसे 7 क्षैतिज पंक्तियां जिन्हें आवर्त कहते हैं, रखा गया है। विभिन्न कोशों में भरे जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या का जो सूत्र होता है, कोश क्या होता है, अगर मैं कोई इलेक्ट्रॉन बना रहा हूँ, ठीक है, जैसे ये कोई इलेक्ट्रॉन है, इसका प्रथम कोश, ये द्वितीय कोश, कक्षक बोलते हैं जिसको, तृतीय कोश, तो ये, ये एन बराबर 1 है, है ना, ये एन बराबर 2 है, एन बराबर 3 है, तो इसका सूत्र होता है टू एन स्क्वायर। अगर मैं बोलूँ पहले कोश में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो बस एन की जगह पर 1 रख दो, तो 2 1 का वर्ग 1, तो प्रथम कोश में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, 2।
ठीक है, दूसरे वाले में चेक करोगे, एन के जगह पे दो रखोगे तो आठ आ जाएगा, दूसरे वाले में अधिकतम आठ रख सकते हो, ऐसे आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये सूत्र क्या होता है, टू एन स्क्वायर। ठीक है, तो के कोश में टू पर तत्व आते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ति, देखो सबसे पहले बात करते हैं संयोजकता, जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं वैलेंसी। किसी भी तत्व की संयोजकता उसके परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या द्वारा निर्धारित होती है। बाह्यतम, ठीक है, जैसे मैं अगर बात करूं कि कार्बन की संयोजकता कितनी है, कार्बन का परमाणु क्रमांक छः होता है, तो प्रथम कक्ष में कितने आते हैं अधिकतम दो, और बाहर कितना बचा बचा चार, तो बाह्यतम कार्बन की संयोजकता कितनी होगी, चार होगी, ये इसका मतलब हुआ। ठीक है, आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर संयोजकता एक से चार तक बढ़ती है तथा फिर शून्य तक घटती है। पहले एक से चार तक जाएगी, फिर चार से जीरो तक जाएगी, जबकि एक ही समूह के सभी तत्वों की संयोजकता समान होती है। ठीक है, एक ही तत्वों के सभी संयोजकता क्या होती है, समान होती है, ध्यान रखना। परमाणु आकार की बात कर ले, आवर्त में अगर बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है, क्योंकि नाभिक में आवेश के बढ़ने से बेटा यह इलेक्ट्रॉनों को नाभिक की ओर खींचता है, जिससे परमाणु का आकार घट जाता है। और समूह में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है, परमाणु का आकार बढ़ता है, क्योंकि नीचे जाने पर एक नया कोश जुड़ जाता है। जैसे जैसे नीचे जाओगे एक कोश और बढ़ जाएगा, इससे क्या होता है, नाभिक तथा सबसे बाहरी कोश के बीच की दूरी बढ़ जाती है। जैसे जैसे कोश बढ़ाओगे इसकी दूरी बढ़ती जाएगी, इस कारण नाभिक का आवेश बढ़ जाने पर परमाणु आकार भी बढ़ जाता है। देखो बेटा, कोश बढ़ेगा तो त्रिज्या भी बढ़ेगी, सीधी सी बात है, है ना। धात्विक एवं अधात्विक गुण की बात करें, किसी तत्व का धात्विक गुण उसके द्वारा इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति को प्रदर्शित करता है। किसी आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर धात्विक लक्षण क्रमशः घटता है। अगर आवर्त में आप बाईं से दाईं ओर जा रहे हो तो क्या होगा, धात्विक लक्षण घटेगा, तथा समूह में अगर ऊपर से नीचे जाओगे तो धात्विक लक्षण बढ़ेगा। किसी तत्व का अधात्विक गुण उसके द्वारा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति को प्रदर्शित करता है। किसी आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर अधात्विक लक्षण क्रमशः बढ़ता है, जबकि समूह में ऊपर से जाने पर अधात्विक लक्षण क्रमशः घटता है। उल्टा है इस वाले का। ठीक है, ऑक्साइडों की प्रकृति के बात बात करें, धातु के ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं, जबकि अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रवृत्ति के होते हैं। इसका अर्थ यह है कि आवर्त के अनुदिश तत्वों के ऑक्साइडों का क्षारीय गुण घटता है, जबकि उनका अम्लीय गुण बढ़ता है। वर्ग में नीचे जाने पर ऑक्साइडों का क्षारीय गुण बढ़ता है तथा ऑक्साइडों का अम्लीय गुण घटता है। तो इस पे प्रश्न पूछ सकता है, छोटे छोटे क्वेश्चन बनाकर, है ना, तो तैयारी कर लेना।
विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है? ये किसी परमाणु के किसी अन्य परमाणु के साथ बने सहसंयोजक बंध में सहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्मों को आकर्षित करने की आपेक्षिक प्रवृत्ति के रूप में परिभाषित की जाती है। किसी तत्व की विद्युत ऋणात्मकता आवर्त के अनुदिश बढ़ती है चूँकि अधात्विक गुण बढ़ता है। इसी प्रकार वर्ग के अनुदिश घटती है चूँकि अधात्विक गुण घटता है। तो इसको भी नोट करके लिख लेना। ठीक है, आगे बढ़ते क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। देखो कितनी बार पूछा गया है। करें निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी की उपयोगिताएं और मूल आवर्त सारणी के दोष। बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही आधुनिक के लिए भी आएगा और आता ही आता है। मेंडलीफ और आधुनिक की गारंटी है, एग्जाम में आएगा ही इन दोनों में से, तो इनको अच्छे से तैयारी कर लेना। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी क्या होती है? तत्वों और जो रासायनिक गुण होते हैं उनको परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया गया है। तो इसकी उपयोगिताएं क्या हैं? तत्वों के सरल अध्ययन में इसका उपयोग होता है। आवर्त सारणी से किसी तत्व विशेष का अध्ययन करने से ही उस वर्ग के सभी तत्वों का अध्ययन सरल हो जाता है, क्योंकि एक ही वर्ग में उपस्थित सभी तत्वों के गुणों में पारस्परिक समानता होती है। ठीक है, ये जब एक तत्व का हम अध्ययन कर लेंगे ना तो उस वर्ग के सभी तत्वों का अध्ययन हो जाता है, क्योंकि सारे के गुण समान होते हैं। परमाणु भार ज्ञात करने में मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी के कई तत्वों के गलत परमाणु भारों को सही करने में उपयोगी सिद्ध हुई। जैसे अठारह सौ उनहत्तर से पहले बेरिलियम का परमाणु भार 13.5 माना जाता था, क्योंकि बेरिलियम के कुछ गुण विकर्ण संबंध द्वारा एल्यूमिनियम के समान पाए जाते थे, जिसके कारण बेरिलियम को त्रिसंयोजक माना गया और इसके आधार पर उसका परमाणु भार तुल्यांकी भार 4.5 की सहायता से 13.5 माना गया। तो परमाणु भार ज्ञात करने का सूत्र भी होता है, तुल्यांकी भार गुणा संयोजकता। तो तुल्यांकी भार इसका कितना था? 4.5 और संयोजकता कितनी थी इसकी? 3, गुणा कर देंगे 13.5 आ जाएगा। ठीक है, इस परमाणु भार के आधार पर बेरिलियम का स्थान मेंडलीफ आवर्त सारणी में कार्बन 12 पॉइंट के बाद नाइट्रोजन से पहले आना चाहिए, परंतु इनके बीच में कोई स्थान न होने के कारण मेंडलीफ ने इसके परमाणु भार को सही किया। मैग्नीशियम के साथ गुणों में समानता के कारण इसे द्विसंयोजक माना, अतः इसका परमाणु भार 9 निकला। इस परमाणु भार के आधार पर उसे लिथियम के बाद और बोरॉन से पहले समूह में रखा गया। इस प्रकार मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी में गलत परमाणु भारों को सही करने में उपयोगी सिद्ध हुई। ये आप जरूर लिखना।
नए तत्वों की खोज के उपयोग में मेंडलीफ ने अपनी मूल आवर्त सारणी में नए तत्वों के लिए कई रिक्त स्थान छोड़ दिए थे। ये रिक्त स्थान उन तत्वों से संबंधित थे जिनकी खोज तब तक नहीं हुई थी। बाद में जब इन नए तत्वों की खोज हुई तो ज्ञात हुआ कि उनके गुण मेंडलीफ द्वारा वर्णित गुणों के लगभग समान थे। स्कैंडियम, गैलेनियम, जर्मेनियम इसके उदाहरण हैं। उन्होंने पहले ही खाली स्थान छोड़ दिए थे, बाद में जाके उन तत्वों की खोज हुई, जबकि उस टाइम पे वो पता ही नहीं थे। ठीक है, तो ये चीज़ उन्होंने हेल्प की। अब दोष की बात करेंगे तो सबसे पहला दोष था बेटा हाइड्रोजन का स्थान। इस सारणी में हाइड्रोजन को प्रथम समूह क्षार धातुओं के साथ उनके समान धन विद्युतीय गुण के कारण रखा गया, क्योंकि H का एक ही परमाणु क्रमांक होता है, ये पॉजिटिव दे सकता है, है ना। हेलोजन के साथ उसके समान ऋण विद्युतीय गुण के कारण दो स्थानों पर रखा गया, हाइड्रोजन को दो जगह रखा गया। भाई कोई परमाणु तत्व है उसे आप एक ही जगह रखोगे, दो जगह क्यों रखोगे? तो हाइड्रोजन के स्थान की निश्चितता नहीं थी, ठीक है, परंतु हाइड्रोजन को दोनों समूह में रख दिया, प्रथम में भी और सप्तम में भी रख दिया गया, तो जो कि दोषपूर्ण था, ठीक है ना, उसका हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं था, ये पहला दोष था। असमान गुणों वाले तत्वों को एक ही समूह में रखना, ऐसा भी किया मेंडलीफ ने। इस सारणी के तत्वों को गुणों की समानता के आधार पर एक साथ रखा गया है, फिर भी कुछ तत्व ऐसे हैं जिनके गुणों में असमानताएं हैं। दूसरे शब्दों में कुछ तत्व भिन्न भिन्न गुणों वाले होते हुए भी एक समूह में रखे गए, जैसे कि फर्स्ट ए के तत्वों तथा फर्स्ट बी के तत्वों को एक ही समूह में रखा गया, जबकि इनके गुणों में भिन्नता है। ठीक है, तो ये दोष थे उसमें, असमान गुणों वाले तत्वों को भी एक समूह में रख देना। ठीक है, फिर समान गुण वाले तत्वों को भिन्न भिन्न समूह में रख देना, जैसे कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी में ना, आप इस लाइन को अपने शब्दों में भी बना के लिख सकते हैं। ठीक है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में समान गुण वाले तत्वों को भिन्न भिन्न स्थानों पर रखा गया, जैसे उदाहरण दे सकते हो प्लेटिनम और गोल्ड के गुणों में समानताएं हैं, फिर भी इन्हें आठवें और पहले समूह में भिन्न भिन्न रखा गया है। ठीक है, तो ये समान है लेकिन गुणों में समान, लेकिन फिर भी अलग अलग समूह में रखा गया है। भारी तत्वों को हल्के तत्वों से पहले रख देना, क्योंकि मेंडलीफ ने बोला कि परमाणु भार बढ़ते हुए क्रम में रखेगा, पहले छोटा आएगा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा आएगा ना, लेकिन भारी तत्व को छोटे वाले से पहले कैसे रख सकते हो, ये तो आपके नियम के खिलाफ हो गया। तो ये भी किया मेंडलीफ ने। उसने देखो देखो कोबाल्ट का परमाणु भार इतना है और निकल का परमाणु भार इतना है, तो ये बड़ा है, तो उसकी जो उन्होंने अपनी धारणा दी थी उसके अनुरूप ये वाला पहला आना चाहिए फिर ये वाला आना चाहिए, लेकिन नहीं, ये वाला पहला था और ये वाला बाद में था, तो ये चीज़ तो गलत थी। आपने जो स्टेटमेंट दी आपके सिद्धांत से ही आप चीज़ों को नहीं रख पा रहे हो, तो ये चीज़ भी उनके लिए फिट नहीं बैठ रही थी। फिर दुर्लभ मृदा तत्वों का स्थान, दुर्लभ मृदा तत्वों के रासायनिक गुणों में समानता है, परंतु इनके परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं। फिर भी इन चौदह तत्वों को तीस उपसमूह एक साथ रखा गया जो उचित नहीं है। इन सबके सबको एक साथ रखा गया था जो कि सही नहीं है। समस्थानिकों का स्थान, समस्थानिकों तथा समभारिकों की खोज से यह स्पष्ट हो गया है कि तत्वों का मूल लक्षण उनका परमाणु भार नहीं हो होता। समस्थानिकों के परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं परंतु उनके गुण समान होते हैं। अतः मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी में समस्थानिकों का स्थान निश्चित नहीं है। आठवें समूह के तत्वों को तीन ऊर्ध्वाधर स्तंभों में रखा गया जाना, ये भी गलत था। तो ये कुछ कुछ उसके गुण थे और कुछ उसके दोष थे जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट था जो क्वेश्चन अभी हमने देखा, बहुत ही ज़्यादा, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, एग्जाम में ज़रूर आएगा। अगला क्वेश्चन है मेंडलीफ की आधुनिक आवर्त सारणी की चार उपयोगिताओं को लिखिए। ठीक है, तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी, मेंडलीफ की आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के परमाणु भारों को उनके स्थान पर उनके परमाणु क्रमांकों के वृद्धि क्रम में रखा गया है। ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी की चार उपयोगिता बतानी है। इस कारण मेंडलीफ की पुरानी आवर्त सारणी की अनेकों विसंगतियां स्वतः दूर हो जाती हैं। इस कारण इसके तत्वों के अध्ययन से उपयोगिता और बढ़ जाती है। और जो चार उपयोगिता है वो निम्नलिखित है। पहला क्या है, अक्रिय गैसों के अध्ययन में इन सभी तत्वों को एक समूह में रखा गया है जो कि इनके अध्ययन में उपयोगी है। दूसरा, अधिक परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों से पहले रखा जाना। इस सारणी में तत्वों को परमाणु क्रमांक के आधार पर रखा गया है, जिसके कारण निम्न तत्वों को उनके सही स्थान में रखने में उपयोगी सिद्ध हुई, जैसे कि आर्गन को पोटेशियम से पहले, ठीक है, कोबाल्ट को निकिल से पहले। ठीक है, तो ये सब आप उदाहरण में लिख सकते हैं। समस्थानिकों का स्थान, इस सारणी में तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के आधार पर रखा गया है। समस्थानिकों के परमाणु क्रमांक समान होते हैं, अतः तत्वों को एक ही स्थान दिया जाना उपयोगी सिद्ध हुआ। अगला है दुर्लभ मृदा तत्वों का स्थान। इस सारणी में दुर्लभ मृदा तत्वों को उनके गुणों की समानता के आधार पर अलग से दो श्रेणियों के रूप में स्थान दिया जाना उपयोगी सिद्ध हुआ। ठीक है, दो स्थान दिए गए थे इसमें, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, इसको बना के लिखना है आपको। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी की तुलना करते हुए आपको अंतर लिखने हैं। ठीक है, तो पहला अंतर तो बेटा डेफिनेशन हो जाएगा। तत्वों को उनके परमाणु भारों के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किया गया है और इसमें परमाणु क्रमांक के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किया गया है। इसमें आठ वर्ग हैं, इसमें अट्ठारह वर्ग हैं। ठीक है, प्रत्येक समूह को समूह ए और बी में विभाजित किया गया है, तो समूह को उपसमूह में वर्गीकृत नहीं किया गया है। यहाँ पर अक्रिय गैसों के लिए कोई समूह निर्धारित नहीं किया गया क्योंकि उस समय अक्रिय गैसों की खोज नहीं हुई थी और अक्रिय गैसों को समूह अट्ठारह में रखा गया है यहाँ पर।
इस आवर्त सारणी में हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं था। इस आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को प्रथम समूह तथा प्रथम आवर्त में रखा गया है, स्थान निश्चित है। इस आवर्त सारणी में समस्थानिकों के लिए कोई स्थान नहीं है और इस आवर्त सारणी में समस्थानिकों का उचित स्थान दिया गया है। इस आवर्त सारणी में संक्रमण तत्व को आठ समूह में रखा गया है और इस आवर्त सारणी में संक्रमण तत्व को दीर्घ आवर्तों के मध्य में रखा गया था। ठीक है, तो ये मेन अंतर है, आपको जरूर लिखना है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन आता है सत्रह में, उन्नीस में, पंद्रह में, बीस में, अट्ठारह में, देखो कितनी बार पूछा गया है। मेंडलीफ का आवर्त नियम तथा आधुनिक आवर्त नियम लिखिए। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के किन्हीं दो दोषों को भी लिखिए। तो दोष के बारे में हम पढ़ चुके हैं ये क्वेश्चन, ठीक है, ये चीज़ हम पहले पढ़ चुके हैं। सो मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है? मेंडलीफ के मूल आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। हम्म? आधुनिक आवर्त नियम क्या है? मेंडलीफ के नियम में परमाणु भार के स्थान पर परमाणु क्रमांक का उपयोग करके आधुनिक आवर्त नियम प्राप्त किया गया, जिसके अनुसार तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यह आधुनिक था। अब दोष क्या है मेंडलीफ के, वो बात करते हैं। मेंडलीफ की आवर्त सारणी से पहले अति लघु आवर्त में केवल दो तत्व हैं। ठीक है, दोष के बारे में ये बेटा पहले ही हम पढ़ चुके हैं, तो वहाँ से आप देख लेना, यहाँ करूँगा तब कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, ये सब पहले पढ़ चुके हैं। आगे आते हैं, मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी के दो लक्षण लिखिए तथा द्वितीय आवर्त के तत्वों के नाम लिखिए। दो हज़ार अट्ठारह में आया। तो मेंडलीफ के आवर्त सारणी के लक्षण क्या है? प्रत्येक आवर्त में तत्व अपने परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में रखा गया है। एक ही समूह के सभी तत्वों के गुण समान होते हैं। ये मेन चीज थी मेंडलीफ में, ये लिख दिया। द्वितीय आवर्त के तत्व हैं बेटा लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन। ठीक है, ये लिख दोगे। अगला क्वेश्चन है दो हज़ार सोलह में, ग्यारह में, पंद्रह में पूछा गया, आवर्त सारणी में वर्गों एवं आवर्तों के चार चार मुख्य लक्षण बताइए। आवर्त सारणी के आवर्तों के सामान्यतः लक्षण मेंडलीफ की आधुनिक आवर्त सारणी के सात सैंतीस पंक्तियां उपस्थित हैं, जिन्हें हम आवर्त कहते हैं। सात ऐसी सैंतीस पंक्तियां हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, आवर्त कहते हैं। इन आवर्तों के सामान्य लक्षण निम्नलिखित हैं, ऐसे लिखोगे। पहला, आवर्त सारणी में पहले लघु आवर्त में केवल दो तत्व क्रमशः हाइड्रोजन और हीलियम है, जिसके कारण इस आवर्त को अति लघु त्रिआवर्त भी कहते हैं। ठीक है, ये पहला हो जाएगा। फिर आवर्त सारणी के दूसरे व तीसरे आवर्गों में आठ आठ तत्व हैं, जिन्हें हम लघु आवर्त भी कहते हैं, ये लिख देना। तीसरा पॉइंट हो जाएगा, चौथे, पांचवें तथा छठे आवर्तों में प्रत्येक में ही तत्वों की दो श्रेणियां हैं, एक सम श्रेणी में आठ तथा विषम श्रेणी में सात तत्व हैं।
चौथा पॉइंट, आवर्तों में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों के गुणों में आवर्तिता प्रदर्शित होती है, मतलब एक नियतता दिखती है। आवर्तिता का मतलब होता है या तो घट रही होंगी या फिर बढ़ रही होंगी, ऐसे गुण तुम्हें देखने को मिलेगा। ठीक है, आवर्त सारणी के जो सामान्य लक्षण है वो बात करते हैं। मेंडलीफ की आधुनिक आवर्त सारणी में नौ ऊर्ध्वाधर स्तंभ है ऐसे, ठीक है, जिन्हें वर्ग या समूह कहते हैं। इन वर्गों के सामान्य लक्षण निम्नलिखित हैं। वर्ग फर्स्ट से वर्ग सात तक प्रत्येक वर्ग में दो उपखंड उपवर्गों में विभाजित है, जिन्हें क्रमशः ए तथा बी कहते हैं, ए तथा बी उपवर्ग कहते हैं। वर्ग आठ में तत्वों को तीन स्तंभों में विभाजित किया गया है। नौवें वर्ग को शून्य वर्ग कहा गया है। इसमें अक्रिय या उत्कृष्ट गैसों को स्थान दिया गया है। प्रत्येक वर्ग के समस्त वर्ग तत्वों के सामान्य गुणधर्म समान होते हैं। ठीक है, तभी तो उन्हें एक ग्रुप में रखा गया है। ठीक है, ये चीज़ आपको लिखनी है। अगला है विकर्णी संबंध पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। 2014 और 17 में पूछा गया क्वेश्चन है। विकर्ण समानता ये क्या होता है? आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त व तीसरे आवर्त के विकर्ण अभिमुखी तत्व गुणों में समानता प्रदर्शित करते हैं। इसी संबंध को हम विकर्णी संबंध कहते हैं। जैसे देखो बेटा, ये समूह मैंने लिखा फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये दूसरा आवर्त है, ये तीसरा आवर्त है, लिथियम है, ये मैग्नीशियम है। तो लिथियम के गुण मैग्नीशियम से हैं, देखो विकर्ण में है ये। बेरिलियम के गुण गुण एल्यूमिनियम से समान व्यवहार कर रहे हैं और बोरोन का सिलिकॉन के साथ समान व्यवहार होता है। तो ऐसे गुणों को हम विकर्णी संबंध कहते हैं। ठीक है, ये आपको लिखना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है 2016 में बारह में चौदह में पूछा गया प्रश्न है, निरूपक तत्व एवं सेतु तत्व पर टिप्पणी लिखी है। ठीक है, आवर्त सारणी के तीसरे आवर्त के तत्व निरूपक अथवा प्रारूपिक तत्व कहलाते हैं। ये तत्व अपने अपने समूह के प्रतिनिधि के रूप में होते हैं। Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur तथा क्लोरीन प्रारूपिक तत्व कहलाते हैं। ये तत्व उस समूह की संयोजकता और विद्युत रासायनिक लक्षणों को प्रकट करते हैं तथा दोनों उपसमूहों के मध्य सेतु का कार्य करते हैं, ब्रिज का कार्य करते हैं। ठीक है, और इसी वजह से इन्हें सेतु तत्व भी कहते हैं। ये तत्व किसी एक उपसमूह के तत्वों से अधिक समानता रखते हैं और ये चीज आपको लिख देना है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर निम्नलिखित गुणों में क्या परिवर्तन होता है? परमाणु त्रिज्या, विद्युत धनात्मकता, आयनन एंथैल्पी, ये सब स्टार्टिंग में ही हम पढ़ चुके थे। तो सबसे पहले परमाणु त्रिज्या की बात करते हैं। तो तत्वों की परमाणु त्रिज्या फर्स्ट ए से सात ए तक क्रमशः घटती है, क्योंकि तत्वों के परमाणु क्रमांकों में क्रमशः वृद्धि होती है। फलस्वरूप नाभिकीय आवेश तथा बाह्यतम कोशों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटती क्रमशः बढ़ती है, इसी कारण ऐसा होता है। यहाँ तक ही लिखना है बस।
उसके बाद विद्युत ऋणात्मकता की बात करें तो फर्स्ट ए से सेवेंथ ए तक क्रमशः बढ़ती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता बढ़ती है। यहाँ से यहाँ तक लिखना है बस। तत्वों की आयनन एंथैल्पी का मान बाएं से दाएं जाने पर सामान्यतः बढ़ता है, क्योंकि बाह्यतम कोश से इलेक्ट्रॉन को पृथक करने हेतु अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है, इसीलिए बढ़ता है। ये तीन चीज़ें आपको लिख देनी है, ठीक है। इसमें मैंने अष्टक नियम, डॉबेराइनर ट्रिक, ये सब जो क्वेश्चन है बेटा वो इंपॉर्टेंट जो आपको एनसीईआरटी में मिलेंगे, ठीक है, वो ज़रूर ट्राई करना। अगला क्वेश्चन है, तत्व एमजी आवर्त सारणी के द्वितीय समूह में यदि एमजी का तुल्यांकी भार बारह है तो तत्व का परमाणु भार कितना होगा? तो बेटा परमाणु भार निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है? तुल्यांकी भार गुणा संयोजकता, ठीक है। तुल्यांकी भार मुझे बारह दे रखा है और संयोजकता मुझे दो दे रखी है, दो दी नहीं, दो निकालना है। कैसे देखो बेटा, एमजी प्रथम कक्ष में कितना आता है? परमाणु बारह होता है ना इसका, प्रथम कक्ष में दो, द्वितीय कक्ष में अधिकतम आठ, तो बचा बाहर कितना? दो। दो मेरी क्या हो जाएगी? संयोजकता। फॉर्मूला क्या होता है? तुल्यांकी भार गुणा संयोजकता। तुल्यांकी भार मुझे बारह दे रखा है और संयोजकता मेरे पास दो है, तो बारह दूनी क्या हो जाएगा? चौबीस। आंसर क्या हो जाएगा? चौबीस। ठीक, ये आपका आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सिंपल क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त नियम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। तो तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं, ठीक है, ये लिखना है। मेंडलीफ के आवर्त नियम तथा आधुनिक आवर्त नियम में क्या मौलिक अंतर है? तो मेंडलीफ में बेटा तत्वों का परमाणु भार लिया गया था और आधुनिक में परमाणु क्रमांक लिया गया है, यही मूल मेन अंतर है, तो वही लिखा गया है यहाँ पर। मेंडलीफ के आवर्त नियम में तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, जबकि आधुनिक आवर्ती नियम में ये परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, परमाणु क्रमांक ग्यारह वाले तत्व की आवर्त सारणी में स्थिति स्पष्ट कीजिए। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सो देखो बेटा, सोडियम, सोडियम का ग्यारह होता है, पहले में दो आएगा, दूसरे कक्षक में आठ और बचा फिर एक, तो कितने कक्षक हुए? एक दो तीन, तीन कक्षक है, तो आवर्त हमारा क्या हो जाएगा? तीन, और बाहर क्या है बेटा? एक है, तो जो वर्ग संख्या होगा वो फर्स्ट ए होगा, समूह बोल सकते हो, ठीक है। परमाणु क्रमांक सत्रह के लिए पूछ रहा है, तो देखो ये कितने साल पूछा गया है, तो सत्रह क्या होता है? क्लोरीन, पहले में दो, दूसरे में आठ, बचा सात, ठीक है। तो आवर्त कितना होगा? एक दो तीन कक्षक है, तो आवर्त संख्या हो जाएगी तीन, और बाहर सात है तो वर्ग संख्या होगी सात ए।
सिंपल, आराम से हो गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस नियम पर आधारित है? तो बेटा ये तो बहुत ही सिंपल, बार बार हम पढ़ चुके हैं। मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी तैयार करने के लिए तत्वों के परमाणु द्रव्यमान को आधार बनाया और प्रस्तावित किया कि तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, एक तत्व एम आवर्त सारणी के दूसरे समूह में है, उसके ऑक्साइड एवं क्लोराइड का सूत्र लिखिए। दूसरे समूह में तो ऑक्साइड का हो जाएगा एम ओ और क्लोराइड का हो जाएगा एम सी एल टू। अगला क्वेश्चन है, परमाणु क्रमांक छत्तीस, ठीक है, सो देखो बेटा इसके लिए बात करना है, छत्तीस एक तत्व, तो पहले तो विन्यास करेंगे, तो प्रथम कक्ष में दो होता है अधिकतम, तीसरे में आठ और दूसरे में आठ, तीसरे में अट्ठारह, ठीक है, ये हो जाएंगे कितने अट्ठाईस और फिर बचे आठ, तो एक दो तीन चार, तो आवर्त क्या हो जाएगा बेटा चार। और अष्टक चूरी चूँकि पूर्ण है, ये वाला देखो अष्टक पूर्ण है तो ज़ीरो हो जाएगा, तो समूह क्या होगा ज़ीरो, क्योंकि अष्टक इसके पूर्ण है तो समूह ज़ीरो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ये वाला उनतीस को जब हम तोड़ेंगे, पहले में दो आएगा, दूसरे में आठ, तीसरे में अट्ठारह अधिकतम आते हैं, इनको जोड़ा अट्ठाईस हो गए और बचा एक, एक दो तीन चार कक्षक, ठीक है, चार कक्षक है तो समूह कितना होगा, सॉरी वर्ग कितना होगा, वर्ग बोल रहा हूँ, आवर्त, आवर्त हो जाएगा चार, ठीक है, और ये एक है तो जो आवर्त सारणी में जो समूह की संख्या होगी वो फर्स्ट बी होगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब आते हैं बहुविकल्पी प्रश्न में, जो लिथियम विकर्ण संबंध किससे दिखाता है बेटा? लिथियम जो विकर्ण संबंध दिखाता है वो एमजी के साथ दिखाता है, ठीक है। आधुनिक आवर्त नियम प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है? मोजले। विकर्ण संबंध के तत्व क्या है? लिथियम का मैग्नीशियम से। क्षारीय धातु कौन सी होती है? सोडियम आपके क्षारीय धातु है, ठीक है, ठीक है, सोडियम आपकी कैसी धातु है? क्षारीय धातु है। निम्न तत्वों में किसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम है? विद्युत ऋणात्मकता किसकी सबसे कम है? सोडियम की, ठीक है। अगर सबका ट्राई करके देखो, सोडियम का ग्यारह, दो आठ एक, एमजीएम का बारह, दो आठ दो, एल्यूमिनियम का तेरह, दो आठ तीन, ठीक है, सिलिकॉन का और ज़्यादा होते हैं। तो देखो विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम किसकी है? इसके बाहर में सबसे कम है तो इसकी कम है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? तो क्या हो जाएगा? ब्रोमीन, बी आर। अगला क्वेश्चन है, एक्स एक्स सी एल टू सूत्र वाले क्लोराइड बनाता है जो एक ठोस है जिसका गलनांक अधिक है। आवर्त सारणी में यह तत्व संभवतः किस समूह में अंतर्गत आ सकता है?
तो मैग्नीशियम में आ सकता है। आवर्त टू में उपस्थित तत्व की बाह्यतम कोश में कितने क्या होते हैं? आवर्त टू में तो वो होता है एल कोश। निम्नलिखित में अम्लीय ऑक्साइड क्या होगा? अम्लीय oxide P two O five होगा। एक तत्व एम के क्लोराइड का सूत्र एम सी एल है, इसके ऑक्साइड का सूत्र क्या होगा? एम ओ होगा, अभी हमने पढ़ा भी था। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व द्वितीय समूह का सदस्य है? द्वितीय समूह का सदस्य कौन सा है बेटा? मैग्नीशियम। आधुनिक आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो कॉमा आठ, दो कॉमा आठ आप किस समूह में रखेंगे? ठीक है, आधुनिक आवर्त सारणी में आधुनिक आवर्त सारणी बोला है, उपयुक्त इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किया है आपने दो कॉमा आठ किसमें रखेंगे? आधुनिक आवर्त वर्गीकरण का आधार क्या है? आधुनिक आवर्त वर्गीकरण का आधार परमाणु क्रमांक है। तृतीय आवर्त का तत्व क्या है? तृतीय आवर्त का तत्व बेटा हो जाएगा सोडियम, क्योंकि दो आठ एक तीन होता है ना, तो आवर्त हो जाएगा तीन। उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होता है? A L two O three. Oxygen की संयुक्तता कितनी होती है? ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है आठ दो छः। ठीक है, सर्वाधिक धन विद्युतीय तत्व है, सर्वाधिक धन विद्युतीय तत्व कौन सा होता है? पॉजिटिव, पोटेशियम। देखो पोटेशियम का क्या होता है? प्रारूपिक तत्व है, प्रारूपिक तत्व आपका सोडियम होता है। निम्नलिखित में से तत्वों का कौन सा समूह धात्विक गुणों के बढ़ते हुए क्रम में है? धातु के बढ़ते हुए क्रम में कौन सा है बेटा? ये वाला। यूरेनियम क्या होता है? अंतः संक्रमण धातु होता है। तत्व जो क्षारीय ऑक्साइड बनाता है, परमाणु क्रमांक क्या है उसका? क्षारीय ऑक्साइड उन्नीस। ठीक है, तो दो आठ, ठीक है। क्षारीय धातु क्या होती है? क्षारीय धातु लिथियम, सोडियम, पोटेशियम है। ठीक है, जिनके बाहरी तत्व में एक बचता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं खोता? आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन नहीं खोता? फ्लोरीन। निम्नलिखित में अधिक विद्युत ऋणात्मक ऋणात्मक तत्व कौन सा है? बी आर. आवर्त सारणी में बाईं से दाईं जाने वाली प्रवृत्तियों के बारे में कौन सा कथन सही होगा? परमाणु क्रम आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करना, ये सही है। तो आशा करता हूँ ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताए हैं बच्चों, आपको समझ में जरूर आए होंगे। वही मैं बार बार बोल रहा हूँ बेटा, एन सी ई आर टी को ढंग से पढ़ना, एन सी ई आर टी के बॉक्स के क्वेश्चन, अभ्यास के क्वेश्चन करने के बाद, उसके बाद जब इन वीडियोस को देखोगे ना, तो आपको एक एक बार में एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। ठीक है, लिंक डाल रखा है डिस्क्रिप्शन में, उनको ज़रूर देखना। चैनल पर सब्सक्राइब करो, वीडियो को हर जगह शेयर करना। जय हिंद, अपना ख्याल रखो।